OPS, NPS और अब यूपीएस, जानिए तीनों में से कौन सी है बेहतर पेंशन योजना। देश के पूर्व वित्त मंत्री P Chidambaram जी का बड़ा ऐलान। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक और नए वीडियो में। दोस्तों, देश के पूर्व वित्त मंत्री श्री P Chidambaram जी के द्वारा एक बड़ी बात कही गई है पेंशन को लेकर, जिसके बारे में आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में दी जाएगी और आपको ये भी बताया जाएगा कि किस तरीके से उन्होंने कर्मचारियों के लिए बड़ा ऐलान किया है, कर्मचारियों के लिए कांग्रेस पार्टी का क्या रुख है वो भी उन्होंने साफ किया है। तो बने रहें इस वीडियो के लास्ट तक। खबर के अनुसार मुंबई के ताज लैंड्स एंड होटल में इंडिया टुडे कॉन्क्लेव का आयोजन किया जा रहा है। इसमें दूसरे दिन पूर्व वित्त मंत्री P Chidambaram ने कई मुद्दों पर खुलकर बात की। इसमें देश में संपन्न हुए लोकसभा इलेक्शन 2024 के दौरान कांग्रेस के मैनिफेस्टो में महिलाओं को एक लाख रुपए सालाना दिए जाने से लेकर केंद्र सरकार की Unified Pension Scheme तक शामिल रहे। जब उनसे NPS और UPS को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि कांग्रेस सिर्फ फंडेड स्कीम के पक्ष में है। वरिष्ठ कांग्रेस नेता और पूर्व फाइनेंस मिनिस्टर P Chidambaram गुरुवार को इंडिया कॉन्क्लेव में शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने बातचीत करते हुए कहा कि केंद्र की एनडीए सरकार द्वारा पेश की गई Unified Pension Scheme और न्यू pension scheme को लेकर जब उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि कांग्रेस अनफंडेड pension scheme के पक्ष में बिल्कुल भी नहीं है और ये एक आपदा के समान है। उन्होंने कहा कि हमें NPS और UPS से मत UPS से मतलब नहीं, बल्कि हम सिर्फ फंडेड pension scheme के पक्ष में हैं। P Chidambaram से जब NPS को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि न्यू pension स्कीम को कांग्रेस सरकार में नहीं बल्कि अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व वाली तत्कालीन सरकार में पेश किया गया था और जब हमारी सरकार आई तो इसे मेंटेन किया गया। अब बीते एक दशक में मोदी सरकार इसे मेंटेन कर रही है। इसी बीच उन्होंने एक पुराना वाकया याद करते हुए कहा कि जब टीवी सोमनाथन को फाइनेंस कमेटी में शामिल किया गया था तब उनसे पूछा गया था कि क्या आप अनफंडेड स्कीम के पक्ष में हैं, तो उन्होंने सीधा नहीं कहा था और बोला था कि हम NPS और UPS के बीच का रास्ता निकाल रहे हैं। तो इसी की वजह से फिलहाल कर्मचारियों को UPS दी गई है, जिसमें कर्मचारी भी फंड लगाता है और सरकार भी फंड लगाती है और उसके बाद में कर्मचारी को अंतिम वेतन के पचास फीसदी के बराबर पेंशन की गारंटी दी जाती है। तो फिलहाल पूर्व वित्त मंत्री ने ये स्पष्ट कर दिया है कि सरकारी कर्मचारियों के लिए जो फंडेड pension scheme है वो ही एक बेहतर पेंशन योजना है, चाहे वो कोई सी भी हो। लेकिन जो फिलहाल सरकार के द्वारा जो ऐलान किए गए हैं, NPS हो चाहे UPS हो, वो कर्मचारियों के लिए एक फ़ायदेमंद स्कीम साबित नहीं हो सकती। हालांकि सरकार के लिए एक अच्छी स्कीम है, क्योंकि इसमें सरकार को भी अपना योगदान देना होता है और कर्मचारियों को भी अपना योगदान देता है होना देना होता है। हालांकि पुरानी पेंशन स्कीम में किसी प्रकार का योगदान कर्मचारियों को नहीं देना होता है। पूरी तरीके से स्कीम सरकार के द्वारा फंडेड होती है, सरकार के द्वारा पूरा पैसा दिया जाता है। क्योंकि मौजूदा समय में old pension scheme एक बड़ा मुद्दा बन चुका है। सरकारी कर्मचारी हर जगह पर OPS को बहाल करने की मांग कर रहे हैं। सरकार भी इस मुद्दे को समझ चुकी है और सरकार भी हर संभव प्रयास कर रही है कि किस तरीके से कर्मचारियों को खुश किया जाए और कर्मचारियों को एक पेंशन की गारंटी भी दी जाए। तो आपके हिसाब से कौन सी पेंशन योजना सबसे बेहतर है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। पूर्व वित्त मंत्री जी के द्वारा दिए गए इस बयान के बारे में आपकी राय क्या है, कि आप क्या सोचते हैं, वो भी आप कमेंट में लिख सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें आपके दोस्तों के साथ, चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें और ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें, जिससे हर एक latest update आप सबसे पहले देख पाएंगे।